आप सभी अच्छे होंगे। बेटा, आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप Google Classroom ज्वाइन कर सकते हो और किस तरह से आप अपना होमवर्क Google Classroom पे सेंड कर सकते हैं। चाहे assignment सेंड करना हो आपको, चाहे आपको पेपर, test paper send करना हो, तो किस तरह से आप कर सकते हैं। सबसे पहले आप क्लासरूम ऐप जो आपके फ़ोन में है, सबसे पहले अगर नहीं है तो उसको डाउनलोड कर लीजिए। क्लासरूम पे आप क्लिक करेंगे। क्लासरूम पे क्लिक करते ही इस तरह आपका आपका इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपने कोई क्लास ज्वाइन कर रखी है, अगर कोई क्लास आपको ज्वाइन करनी है तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे और इसमें देखिए ज्वाइन क्लास और क्रिएट क्लास दो ऑप्शन है। बच्चा ज्वाइन करता है, टीचर क्लास क्रिएट करता है। तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप ज्वाइन क्लास पे क्लिक करेंगे। ज्वाइन क्लास पे जब बेटा आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आपको ब्लू बॉक्स में देखिए क्लास कोड लिखा हुआ है और ऊपर लिखा हुआ है ask your teacher for the class code then enter it here. आप आप पूछेंगे जिस भी सब्जेक्ट का आपको क्लास क्लासरूम एंटर करना है और उस टीचर ने जो कोड भेजा है वो आप इसमें एंटर कर दीजिए। जब आप वो कोड एंटर कर देंगे तो आप उस क्लास में ऑटोमेटिकली आप उस क्लास में एंटर हो जाएंगे। Okay, most of the students ने ऐसा कर लिया होगा। अब उनको प्रॉब्लम कहाँ आती है? उनको प्रॉब्लम आती है किस तरह से होमवर्क सेंड करें या test paper कैसे सोल्व करके सेंड करें। तो इसके लिए आप कोई भी क्लास, जैसे आपका हिंदी का पेपर है या एसएसटी का पेपर है या साइंस का पेपर है या मैथ्स का पेपर है, किसी का भी है, तो आप वहीं क्लास ओपन कर लीजिए। यहाँ मैंने ये क्लास ओपन कर ली है। इसके बाद नीचे देखिए आप स्ट्रीम, क्लास वर्क और पीपल, थ्री ऑप्शन है नीचे, तो आप क्लास वर्क पे क्लिक करेंगे। जब आप क्लास वर्क पे क्लिक करेंगे तो टीचर आपके पास, अगर टीचर ने test paper या होमवर्क भेजा है तो वो वहाँ पे आपको विजिबल होगा। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो ओपन हो जाएगा। अगर test paper है तो पेपर आ जाएगा और इस तरह से आप उस पेपर को सोल्व करें किसी पेपर पे, पिन पेज पे, और उसको सोल्व करने के बाद नीचे जो बॉटम में योर वर्क वाला ऑप्शन है, इस पे आप एरो पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। आपको ऐड अटैचमेंट पे क्लिक करना है। जब आप ऐड अटैचमेंट पे क्लिक करेंगे तो अगर आपने और आपने ऑलरेडी अपनी पीडीएफ बना रखी है और उसको ड्राइव में या कहीं फाइल में आपने सेव किया हुआ है तो डायरेक्ट आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। और अगर आपको डायरेक्ट फ़ोटो क्लिक करके सेंड करना है, क्योंकि ये बहुत इजी और मैं ये कहूँगी कि ईजीएस्ट ऑप्शन है Google Classroom पे होमवर्क अपलोड करने का, तो टेक फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ मैंने नोटबुक रखी हुई है, तो नोटबुक की आप पिक ले लें, जो भी पेज, जिस भी पेज की आप पिक सेंड करना चाहते हैं। जैसे मैंने ये फ़ोटो क्लिक कर ली है, यहाँ से मैंने इसको टिक कर दिया।
ओके, अब ये अटैचमेंट हो रही है, ठीक है। तो जब तक फॉर एग्जांपल अगर आपका नेटवर्क सही है, यहाँ आप इंश्योर करें कि आपका इंटरनेट कनेक्शन बिल्कुल सही हो। अगर इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होगा तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगी। अगर इंटरनेट कनेक्शन आपका स्लो है तो मे बी ये कुछ टाइम ले सकती है। ओके, इसको आप अपलोड होने दीजिए और जब ये अटैच हो जाएगी, अपलोड हो जाएगी तो ये आपको विजिबल हो जाएगी। ये देखिए, ये विजिबल हो गई है। फॉर एग्जांपल मुझे एक और फ़ोटो क्लिक करनी है तो दोबारा से आप ऐड अटैचमेंट पे आप क्लिक कर दीजिए। जब भी आप पेपर करें तो उस पर पेज नंबर ज़रूर डाल दें आंसर शीट पे, page number one, page number two, okay, इस तरह से। तो ऐड अटैचमेंट पे दोबारा से क्लिक करेंगे, फिर से टेक फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और फिर से हमें दूसरे पेज की हमें फ़ोटो क्लिक कर लेनी है। फ़ोटो क्लिक कर लिया हमने, इसको टिक कर दिया है और फिर तो ये मैं बता रही हूँ आपको कि अगर आपका पेपर एक पेज से ज़्यादा है तो आप किस तरह से इस तरह आप दो पेज, तीन पेज जितने भी हैं उनको आप अटैच कर सकते हैं और अब जब ये अटैच हो जाएगा तो ये भी विजिबल हो जाएगा। इसके बाद आपको ये अटैच हो जाने दीजिए, उसके बाद प्रोसेस, लास्ट प्रोसेस हमारी रहेगी। ये देखिए, ये दोनों पेजेस अटैच हो चुके हैं। अब हैंड इन पे जब मैं क्लिक करूँगी तो यहाँ आपके पास ये आ जाएगा। ओके, जो होमवर्क टीचर ने मांगा था उस होमवर्क का आंसर आपने दिया है या test paper है उसका आंसर, तो हैंड इन आप कर देंगे। जैसे आप हैंड इन करेंगे तो टीचर के पास वो वर्क चला जाएगा। वर्क सबमिटेड का ऑप्शन नीचे आ गया है। अगर आप इस वर्क को अनसबमिट करना चाहते हैं तो आप अनसबमिट पे क्लिक कर दीजिए, अनसबमिट, तो आपका वर्क अनसबमिट हो जाएगा। I hope आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। Thank you so much. अगर आपकी और कोई क्वेरी हो तो आप ज़रूर पूछिएगा। Thank you, thanks a lot.